जुआ पकड़ने गई पुलिस टीम पर हमला करने वाले तीन आरोपियों को ग्रफतार कर लिया गया है तो वहीं पुलिस उनके अन्य साथियों की तलाश कर रही है दरसल यहां पूरा मामला भैंस देही मुख्याले के समीप इस्थित ग्राम सिहार का है यह 31 मार्च को पुलिस टीम सूचना पर जुआ पकड़ने पहुची लेकिन अचानक यहां मौजूद लोगों ने दो पुलिस आरक्षकों पर हमला कर दिया जिसका एक वीडियो भी जम कर वाइरल हो रहा है इस वीडियो में भीड एक पुलिस कर्मी को पीट रही है जबकि कुछ उसे बचाने का प्रयास कर रहे है बताया जा रहा है कि यहां मेला भी लगा था और मेले के बाहर पहाड़ी पर जुआ चल रहा था जिसे पकड़ने पुलिस कर्मी गए थे तब ही भीड ने आरक्षक विवेग वविनोत को रोका और उनकी पिटाई कर दी हाला कि इस मामले में पुलिस ने शाश किये कारी में बाधा का केस दर्ज कर फिलहाल तीनों आरोपियों को गिरफतार कर लिया है जबकि अन्य की तलाश जारी है इस मामले में S.D.O.P. शिवचरण बोहित ने कहा कि इस मामले में वीडियो के आधार पर आरोपियों की पहचान की गई और तीन आरोपियों को गिरफतार किया गया है शेश लोगों की गिरफतारी भी की जाएगी जुए की सूचना पर पुलिस पहुची थी जो पुलिस को देख कर भाग गए थे जुआ संचालित करने वालों पर भी कारवाई की जा रही है किया है शेश कुछ लोग रहे हैं उनको भी हम शेख गरफतार करेंगे और हम किसी भी मामले में जैसा कि आप सबका सायोग और कुछ ग्रामेंड को हमको सायोग भी मिला हम ऐसे लोगों को कदी बक्ष बक्षेंगे नहीं और कड़ी से कड़ी कारवाई करेंगे तो वहीं टी आई तरन्नुम खान का कहना है कि सूचना पर पुलिस मौके पर पहुची थी लेकिन वहां मेला लगा था जिसकी आड में कुछ लोग जुआ खेल रहे थे तभी कुछ लोगों ने जुआ पकड़ने का विरोध किया लोगों को लगा कि मेला भी बंद कर देंगे इसलिए उन्होंने पुलिस से अभधरता की सिहार में जो मेला लगा है उस पर भी अलग से कारवाई की जाएगी सिहार में हुई इस घटना के बाद पुलिस आक्शन मोड में आ गई है और पुलिस आरक्षोकों की पिटाई करने वाले शेष आरूप्यों की तलाश कर रही है। Bureau Report, MB News, Baitool